साहिब शिरी गुरु अर्जन देव जीदा कथन है के मालक प्रभुदा मुट कदीम तो सुबा है के जीडा जीव उस दी शरन विच आउंदा है उसनू ओ अपनी गायुनाल ला लेंदा है डिन गुरुबाणी दी उप्रोग्त तुक उस विले दी वार वार मेरे जिहन विच दस्तक दे रही है जदों दा विरोधी तिर दे निता राहल गंदी दो दिना दे दोरे ते शिरी दरबार साहिब दे दर्शना ले आई होई हन ओ बिना किसे राज नीतित बिखावे दे ते बिना अपनी पार्टी दे लाम लशकर दे शिरी दरबार साहिब विच सेवा करते अते कथा कीर्तन सर्वन करते दिखाई दिते पर कुछ अकाली आगुआ वलो उना नू उना दी दादी दे कर्मा दी मुआफी मंगण ले के हा जार है डनी असी समझ दे हा कि जदो कोई चल के गुरू साहिब दे चर्ना विच चुकन आ गया है ता ओ अपने मन विच मुआफी मंग के ही आया हुवेगा राहुल गंदी इस विले पारती स्यास्त दा इक तुराहन दिन बेशक ओ इंडिया गठ जोण वलो अचे परदान मंत्री पदते दावेदा नहीं हन पर असलियत यह है यही है के जे परदान मंत्री नरेंदर मुदी हुकम रान पारती दे समतों वड़े नेता हन ता विरोधी तेर दे समतों वड़े नेता इस विले राहुल गंदी ही हन डिड़ मुआफ करना मैं राहुल गंदी दी साहिब शिरी गुरु गोबिन सिंग ची दी साहिब जात्या डाल तुलुना करने दी हिमाकत जा जुरत नहीं कर रहा सको सिधात दी गल कार रहा हां डिड़ गुरु साहिब दे दो शोटे मसूम साहिब जात्या डू सुबा सरहिद ने सिर्फ इसली नीहा विच चिडवा के कतल करवा दितासी के ओ साहिब शिरी कुरु गोबिन सिंग जी दे बेटे सन डिने अज तक इतिहास मुगल साम राच ते सुबा सरहिद नो इस गुणा ए अजीम ले लहरता पौदा है इते सिदा तक गल उपर दी है के हकूमत ना टकरता साहिब शिरी कुरु गोबिन सिंग जी दे सी उना दे मसूम सहिब शादया दा की कसूर सी प्रशन चर्ट के उना नू दर्दनाक सजा ए मौत दे दिती गई इस सिदा तक गल दी संदर्प विच ही समझया जाना चाहिदा है के 1984 दे शिरी दर्बा साहिब ते हमले अती सिख कतलयाम विले 14 सार दे राहल अती